Times Punjab के show golden talks with Shipra में सारे लुधियानवीज का warm warm welcome. We are here in smart city Ludhiana to introduce you to one of the most renowned TV and film actor and moreover legend of comedy mister Rakesh Bedi. तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करती है, चलिए आपको मिलवाते हैं उनसे। Hello sir, welcome to Times Punjab TV.
Hi madam, how are you?
I am good sir, how are you?
Great great great.
Sir सबसे पहले आप बताइए कि is it your first visit to Ludhiana या इससे पहले भी आप शोज़ कर चुके हैं यहाँ पे?
नहीं नहीं, मैं मेरा फर्स्ट विजिट नहीं है, मैं पहले भी यहाँ पर तीन चार बार आ चुका हूँ और प्लेज ही किए हैं मैंने।
ओके
और वैसे भी पर्सनल भी कुछ रिश्तेदारी भी है तो उस चक्कर में भी आया हूँ, लेकिन प्लेस के लिए भी तीन चार बार आ चुका हूँ। तो ये मेरा कोई चौथा या पांचवा प्ले होगा लुधियाना में।
तो कैसे लगी आपको लुधियाना सिटी?
लुधियाना सिटी बड़ी वाइब्रेंट, बड़ी बबली सिटी है और यहाँ के लोग भी बड़े प्यारे हैं। और लुधियाना में, लुधियाना तो इंडस्ट्रियल एक बहुत बड़ा टाउन है और बड़ी कंट्रीब्यूशन है, मैं कहूँगा कि हमारे देश में लुधियाना की बड़े बड़े नाम जुड़े हुए हैं यहाँ के, ओसवाल और पता नहीं क्या क्या <laughs> जो जो हम जो मतलब हम जानते हैं, बाकी तो हीरो साइकिल भी है जैसे कि, तो it's a very big town and very industrial town और बड़ी अच्छी इनकी ग्रोथ में, इंडिया की ग्रोथ में कंट्रीब्यूशन है।
सर एक चीज़ और बताइए, जैसे अगर हम आपकी फिल्म को लेके एक लिस्ट बनाएं तो काफ़ी लंबा टाइम एक्सपेंड हो जाएगा। आपने इतनी सुपर हिट मूवीज़ दी हैं, चश्मे बदूर, और उसमें आपने काफ़ी ज़्यादा कॉमिक कॉमिक मूवीज़ आपने में ज़्यादा प्ले की हैं उसमें रोल्स। तो आप ये बताइए कि आपका ये बेसिक नेचर बाय बर्थ है कि लोगों को हंसाना, because हम कहते हैं it's a very difficult task to make someone laugh, तो आपका ये बचपन से ये ऐसा नेचर है या मूवीज़ में आके आपने कॉमेडी स्टार्ट की?
नहीं, मैं बेसिकली बाय एंड लार्ज एक हैप्पी गो लकी किस्म का आदमी हूँ।
Okay,
मैं ज़्यादा टेंशन ना लेता हूँ ना किसी को देता हूँ और खुश रहता हूँ और ख़ुश जो मेरे आसपास लोग होते हैं तो कोशिश करता हूँ कि उनको भी खुश रखूँ। तो यही मेरा एंडीवर होता है, यही कोशिश होती है कि मेरे काम के ज़रिए भी अगर लोगों तक कुछ लाफ्टर पहुँचता है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। और as this say laughter is the best medicine. तो मेरा जितना भी काम होता है नाइन्टी परसेंट अगर वो वो कितना भी सीरियस हो, बहुत ज़्यादा सीरियस भी हो, लेकिन उसमें एक एक ह्यूमर का एलिमेंट हमेशा रहे आपको मिलेगा। क्योंकि मैं समझता हूँ कि ह्यूमर अगर आप आ, किसी भी सीरियस बात को एक कॉमेडी के कपड़े में लपेट दें तो उसका असर बहुत होता है लोगों पर।
we can say it's your basic nature also.
Yeah I like that.
Okay sir, एक चीज़ आपका जो एक सीरियल आया था श्रीमान श्रीमती, बहुत अप्रिशिएट किया गया था उसको सबकी तरफ से, तो उसमें वो एक्सपीरियंस आपका कैसा रहा उस टाइम पे, वो इतने आपने रिनॉन्ड एक्टर एक्ट्रेसेस के साथ उसमें काम किया था?
वो मेरी लाइफ का एक बहुत ही, मैं कहूँगा एक हाई पॉइंट है श्रीमान श्रीमती, और मैंने वो चार पाँच साल चला वो सीरियल और मैंने उसको बहुत ज़्यादा एंजॉय किया। और अगर आपको ये बहुत लोगों को पता नहीं, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि जो मेरा कैरेक्टर था उसमें मेरा हाथ ऐसे रहता है उसमें, और मैं कोकी जी मैं उससे कभी बात नहीं करूँगा, ऐसे मैं बात करता हूँ। तो मैंने एक्चुअली वो किसी को इम्पर्सनेट किया था। एक हीरोइन थी तो उसका, उसकी शादी हो रही थी, तो जो उसका हस्बैंड था वो तकरीबन ऐसा ही था। <laughs> तो मैंने उसको देखा और मैंने उसको ऑलमोस्ट पोर्ट्रे करने की कोशिश की।
सर अभी जैसे आप लुधियाना में एक प्ले लेके आ रहे हैं, लाइव प्ले, तो हमने एक मूवी देखी थी जब we met, तो उसमें तो एक चीज़ हमने जो देखा कि वही एक कंसेप्ट होता है, हीरो हीरोइन लास्ट में आके मिलते हैं, बट आपका जो ये लाइव प्ले आ रहा है इसमें हम क्या डिफरेंट चीज़ देख, आपने मतलब इसका नेम ही बिल्कुल यूनिक है, जब we separated, and हमने सुना कि ये प्ले लिखा भी आपने है, तो इस प्ले के थ्रू आप क्या मैसेज देना चाहेंगे सबको?
देखिए, जब भी सेपरेटेड एक लव स्टोरी तो है ही, क्योंकि लव स्टोरी, क्योंकि आप कभी ना कभी मिले होंगे तभी सेपरेट हो रहे हैं <laughs> you know? तो, तो शुरुआत तो लव स्टोरी से ही हुई उनकी, जो मेरे प्ले में जो कहानी है, और वो हम दिखाते भी हैं प्ले में, दिखता भी आपको कि कैसे शुरुआत हुई लव स्टोरी, कैसे पनपी उनकी, कैसे कैसे आगे बढ़ी, लेकिन सेपरेशन तक पहुंची। तो सेपरेशन तक क्यों पहुंची और क्या रीजंस हैं, और आ, हमारे आजकल के जो यंग कपल्स हैं, जो मैरिड है, जो न्यूक्लियर फैमिली में रहते हैं, आ, कोई माँ बाप साथ में नहीं है, कोई बड़ा साथ में नहीं है, कोई प्रेशर भी नहीं है, पैसे भी अच्छे कमा रहे हैं आप लोग, पैसे की भी इतनी प्रॉब्लम नहीं है, तो फिर भी सेपरेशन क्यों हो रहे हैं? तो ये बहुत बढ़ गए हैं, हमारे डाइवोर्स केस बहुत बढ़ गए हैं।
Sir, what do you think, what is the basic reason behind this relevant topic?
The reason is के पहले लड़की जो थी वो डिपेंडेंट बहुत थी हस्बैंड के ऊपर, उसकी इनकम के ऊपर, इमोशनली डिपेंडेंट थी, फाइनेंशियली डिपेंडेंट थी, और पीयर प्रेशर भी था, क्योंकि माँ बाप पीछे से बोलते थे नहीं बेटा तू रह, तू रह, तू निभा, you know, तू कोशिश कर, तू कोशिश कर, you know. और लड़की अगर घर आ जाए तो माँ बाप को लगता था कि हम किस कहाँ मुंह दिखाएंगे, पूरे ज़माने में हमारा, हमारी नाक कट जाएगी, है ना, हमारा, हमारी तो शर्म से बाहर नहीं निकलते थे। लेकिन अब ज़माना चेंज हो गया, आज तो माँ बाप बोलते हैं बेटा अगर तेरी नहीं निभ रही है तो तू आ जा, you know. और तो क्या है, हमारे पास शॉर्टकट बहुत हैं, अपनी इनकम है लड़की के पास, आदमी के पास भी है, दोनों के पास है, अपनी फाइनेंशियल स्टैंडिंग है, अपनी एजुकेशन है, और सोसाइटी में टैबू जो था एक डाइवोर्स का वो नहीं है। पहले
तो इस पूरे प्ले में यही चीज़ शोकेस की गई है।
विद ह्यूमर, या with lot of humour,
and आपका रोल कैसा है इसमें भी, कॉमिक रोल?
बिल्कुल कॉमिक, कॉमिक रोल है, और मेरे वजह से इसमें बहुत लाफ्टर आपको मिलेगा।
मतलब एक सीरियस टॉपिक में भी आपने एक स्पाइसेस डाल दिए हैं।
बहुत ज़रूरी है वो, वरना तो क्या ऑडियंस को इतना मज़ा नहीं आता। लेकिन मेरे जैसे मैं आता हूँ तो लोग मतलब बहुत <laughs> जी जी एंजॉय करते हैं।
कुछ एंजॉयमेंट फन आता है। सर जैसे हम देख रहे हैं आजकल मॉडर्नाइजेशन का टाइम है, हर कोई अपने सेल फोन्स में एंड पार्टीज क्लब्स कल्चर की तरफ बढ़ता जा रहा है, तो आपको क्या लगता है इस थिएटर जैसे आप लाइव शो लेकर आ रहे हैं यहाँ यहाँ पर लाइव प्ले, तो लोगों को थिएटर लाइन में वो इंटरेस्ट है आज भी जो पहले के टाइम हुआ करता था?
आपको एक मज़े की बात बताऊँ मैं, थिएटर दुनिया में तीन हज़ार साल पुराना है। थ्री थाउज़ेंड ईयर्स ग्रीक के ज़माने से जब वो ओपन एयर थिएटर होता था तब से थिएटर चलता आ रहा है। तो थिएटर के ऊपर कितने ऑन स्लॉट हुए, कितने अटैक हुए, वॉर्स हुई, देश अलग अलग हुए, कल्चर्स अलग हुई, सिविलाइजेशंस बर्बाद हुई, करेक्ट। फिर उसके बाद बहुत कुछ हुआ, फिर सिनेमा आया, फिर विदाउट साउंड आया, फिर विद साउंड आया, फिर ब्लैक एंड वाइट आया, फिर कलर आया, फिर टीवी आया, फिर नेटफ्लिक्स आया, फिर इंटरनेट आया। पर थिएटर में आज करने आया हूँ ना यहाँ पर आपके शहर में।
सर वो एक्चुअली हम चाहते हैं, हम ये पूछना चाहते हैं आपसे कि आपको क्या लगता है उस चीज़ में कहीं कुछ डिफरेंस आया है कि जो पहले के लोग अप्रिशिएट करते थे थिएटर लाइन को, आज के टाइम पे जैसे हमने बताया कि थोड़ा यूथ उस तरफ ज़्यादा जा रहा है क्लब कल्चर की तरफ, तो थिएटर्स को उतना लाइक आज भी किया जाता है?
थिएटर की एक खास बात बताऊँ आपको कि एक बार जो आदमी आके प्ले देख लेता है ना, एक बार उसको फिर मुंह को खून लग जाता है, वो बार बार देखता है, क्योंकि एक फ्लैश एंड ब्लड में कुछ कलाकार स्टेज पे खड़े होके आपको एंटरटेन कर रहे हैं, उसका दूसरा कोई मुकाबला नहीं है। कोई सिनेमा उसका मुकाबला नहीं कर सकता, कर सकता, कोई टीवी उसका मुकाबला नहीं कर सकता।
सर जाते जाते हम यही चाहेंगे आप यहाँ पे लोगों को जो आप ले लेके आ रहे हैं उसके थ्रू इतना रेलेवेंट टॉपिक आपने उठाया है, तो प्लीज़ कोई मैसेज भी दीजिए यहाँ के व्यूवर्स को।
मेरा मैसेज मेरे प्ले के दौरान थ्रू तो यही जाता है कि मैरिड लाइफ में शादी को तोड़ने के रीज़न बहुत ज़्यादा हैं और रीज़न ढूंढते रहो आपको मिलते रहेंगे। तोड़ने के रीज़न, झगड़ा झगड़ा करने के रीज़न बहुत ज़्यादा है, अनलिमिटेड हैं, लेकिन शादी चलाने का रीज़न एक ही है कि मुझे शादी चलानी है, मुझे निभानी है।
Thank you so much sir for giving us your precious time. तो ये थे हमारे साथ कॉमेडी किंग के लेजेंड मिस्टर Rakesh Bedi, जो स्पेशली लुधियाना में एक लाइव शो, एक लाइव प्ले लेकर आएंगे, जो वो होने वाला है थर्ड of फेब को एट गुरु नानक भवन। तो प्लीज़ सारे लुधियानवी से हम एक विश करते हैं कि आप सब ये प्ले देखने ज़रूर आइए, क्योंकि बहुत ही रेलिवेंट टॉपिक है कपल्स को लेके, जो आजकल जैसे उन्होंने बताया कि डाइवोर्स की तरफ ज़्यादा रेशो उनकी बढ़ती जा रही है। तो प्लीज़ ये इस शो को डेफिनेटली आप आके एंजॉय कीजिए। कैमरामैन अमनदीप के साथ शिप्रा पसरीजा, Times Punjab टीवी।